जन्ता ने मन बना दिया है वही जिनकी नहीं चलती उनको चलता कर देंगे ठीक है अपना मनीज जी को जिताएंगे वारती जन्ता बाटी की सरकार पूरे रहाणा के अंदर दुबारा से आएगी तीसरी बारी आएगी एकी सो रुपे महीला को मिलेंगे चे बच्ची हो चे बुड़ी हो चे जवान हो फुड़ा जीने तो कुल टोटल अपने ही घर में बरे हैं सारा कुछ महीला का मतलब भोत अच्छा ध्यान दे रहे मोधी जी भी नाइप सेनी जी भी और हमारे मनेश जी भी हरियाना के चुनाब अपने अंतिम चरणों पर हैं हर कोई पार्टी अपनी जीत का दावा कर रही है ऐसे में हम हर विधान सबा जाकर आपको एक रिपोर्ट कार पेश कर रहे हैं कि आकिरकार विधान सबा के हालात क्या हैं इसके साथ ही किस परतियाशी में कितना अदम है आज हम इसी के चलती रहुतक में मुझूद हैं रहुतक ने कई आंदोलन देखे हैं और रहुतक को कॉंग्रेस का गड़ कहा जाता है इसके साथ ही कॉंग्रेस की कमर तोड़ने के लिए बीजेपी ने भी एक मास्टर प्रेयन तेयार किया है और इस बार बीजेपी भी फुल फॉर्म में नजर आ रही है अब देखना ये होगा कि पांस्तारी को बटन किस तरफ जनता दबाती है मगर हाँ बीजेपी के कई सारे दावें हैं इसी जानने के लिए हम बीजेपी के कुछ कारेकरताओं के बीच हैं साब मौल क किसा चल रहा है बहुत अच्छा चल रहा है और भारतिये जंता पार्टी के पक्ष में चल रहा है तो ये हुड़ा साब का गड़ कहा जाता है रहो तक तो उन्होंने क्या कुछ काम करा ये क्योंकि पिछले 10 साल से विधायक भी बीजेपी उसके रहे को आप ये कहें कि सांसत के रूप में चुने गए थे तो तब भी वो लोगों ने ग्रीन बिर्गेट से चुटकारा पाने के लिए इनको चुना था और उस समय के समीकरन इस टाइब के थे के हुड़ा साब को चुनना पड़ा था तो उनका कोई गड़ नहीं है गड़ तो बीजेपी का ये र ले पांस ग्रोवर साब के दावे ये तो हर्याना सरकार के साथ मुलगे हर्याना सरकार का एक नारा था हर्याना एक हर्यानमी एक तो यह नहीं था कि रोतक में खाली विकास करिये होंगे एक मैनिफेस्टो तो रोतक के लिए त्यार हुआ है कि आने वाले जो पांच साल का जो है उसमें एक जार करोडर रपया सिर्फ रोतक की सीवरेज सिस्टम को ठीक करने का जो केंदर सरकार देगी केंदर सरकार से लाया जाएगा क्योंकि मास्टर प्लान में लगो पैसा पानी वाला सिस्टम है यह सारा प्रोणे जनसंग क्या अधार पे था यहां पर पांच आदमी रहते थे पांच वादमियों के लिए वो सिस्टम था अब वहां पे 50 आदमी हो गया है तो 50 के लिए सिस्टम में बढ़ोतरी करने पड़ेगी इसलिए पूरे शेहर के मास्टर प्लान एकजार करोड़ का है के शिवरेज और पाणी वाली लाइन चेंज होगी कुछ महिलाओं का हमेशा साइलेंट बोर्टर पर देखा जाता है ऒब बज़ेपी की कोई महिला काले करता बोलती है तो मोजी जी कहते हैं उब को भी भी महिलाइ जीने जीताएंगे अर में वहत अच्छा काम कर रहे हमारे में हुद्दा जी को विद्दा करें गे इस बार रोधा से बिलकुल करेंगे उडा जी को यहां अम रहने निदेंगे तो दो बागिया सरकार से विदा पो हां सरकार हमारी आयेगी लोगों न मन अली आई एक आप कमल के फूल पर बोड़ देंगे यह जो वक्त चल रहा है तो विधायक ने काम करा है क्योंकि दस साल आपने विराजमान करा उसे तो आपको लगता है कि कुछ काम हुए है हाँ जी बहुत काम करें मनिज जी ने काम करें तो अब जिस तरह से रुटक का समीकरन लग राया है और हुट्ड़ाओ का गड़ कहा जाता है तो उस टाइम बताते थे परची खर्ची से नोकरिया वोकरिया लगती थी तो इन बातों में सचा ही एक वाई देखो जी ऐसा है हु कुछी रहती ना इन्ह »लार का गम रहता इस इन्हें सिर्फ अपने काम से मतलब रहता है अब पिछले पांच साल मी नहीं रही विदायक तो इन्होंने यह नहीं सुच collect मैं जा नहीं हूं इन्होंने उसी रफदार से काम करवाई तो कोई जो पिछले पिछले पाँत साल की कर रहा हूं ने वदायक रही हैं इनfी ऐक भी आदमी का ड़ंसे काम नहीं करया और हर बार यह कह देते हैं, भई मेरी तो चलती नहीं है, मैं कहां से क्या करूँ, तो यह चलती नहीं है तेरी, तो तू मत रहना, छोड़ पद, तो अब जनता ने मन बना लिया, भई जिनकी नहीं चलती उनको चलता कर देंगे, ठिक है, अपना मनीजी को जिताएंगे टेक्निकल चीज आप समझा दो मुझे ऐसे हरियान भी पहले जब चुनाव होते थे तो छेत्रिया पार्टियों का बड़ा बोल बाला रहता था आज हालात यह हैं कि वो छेत्रिया पार्टियों हरियाना से पूरी तरह खत्म हो चुकी है और टक्कर सिर्फ बीजेपी और कॉं किया चाहे राष्ट्रिये मलगे जैसे इने लो थी या जेजेपी है पिछे जेजेपी का देख लो क्या हाल है आज चाहे वो साड़े चार साल भार्टिय जनता पार्टे की साथ मिलके चले लेकिन उनके हलात ऐसे हुए बड़े हैं तो इसलिए लोगों का ना विश्वास र होता ही है वो लोग तो मेंके आए के हर। Але के लोगों को आज ये लग रहा है किए किंदर के अंदर मोदी की सरकार है तो उसी तरीके हर्यआ हां में भी ए मृजवी की सरकार है और और किंदर से जो ग्रांट मिलती है जो पैसा मिलता थूर कर तो केंदर से Michaels के लिए रिएणा उप मंदी सरकार में कहा गया महीलाएं बड़ी सुरक्षित हैं और सुरकसित महसूस करती है हर्याना में कॉंग्रेस का भी राज रहा और आप हालात बताते हैं पूरी तरह से बदल गए तो आप मोधी सरकार में खुद को बड़ा महफूद हाँ जी सेफ है हम मोधी सरकार में और जो हमारे मनीज जी है हमारे दुख सुख में महारे साथ खड़े रहते हैं और बीबी बत्रा यह कहते हैं भाई हमारी सरकार राजन दो तब देखेंगे यह मारा क्या देखेंगे बताओं इनका तो सूपड़ा साफ होन वाला है हर्याना में अगर सरकार तीसरी बार बनती है तो आपको लगता है कि महिलाओं के लिए बड़ी सुविधाय महसुस है हमारे जो नाइब सेने जी हैं वो कहा है आप सेनी या खटा नाइब सेने जी वो कह रहे हैं 2100 रुपे महिला को मिलेंगे चब बच्ची हो चे बुड़ी हो चे जवान हो सब को पैंसन के उससे महिला का मतलब बहुत अच्छा ध्यान दे रहे मोदी जी भी नाइब सेनी जी भी और हमारे मनेश जी भी एक नम मैं जैसे गाउं गाउं में मैंने बहुत लोगों से बात करी एक बात आप इमानदारी से जवाब दो हर्याना में महिलाएं बहुत कुछ बोलने से बच्चती है और उनका कहना ये था कि जहां घरवाले बोलेंगे वहां बटन दबा देंगे तो आपको ऐसा लगता है कि इस महल को बदलना चाहिए महिलाओ बदलना चाहिए महिलाओ आग आनी चाहिए हाँ आप तो महिलाओ के प्रेड़ना हो तो ये कुछ कॉंग्रेस को जो पचारने वाले बीजेपी के कारे करता थे वो हमारे साथ थे जिनका साफ तोर से कहना है कि इस बार कॉंग्रेस के लिए रोतक में बड़ी मुश्किले साबित होने वाली है और बीजेपी ने एक मास्टर प्लैन तयार कर लिया इसके साथ ही महीला युवा बच्चे सब ही परचार में जुटे हुए है खेर तस्वीर आठतारिक को साफ होगी मगर हाँ यही तया है कि कॉंग्रेस के लिए बहुत भयानक लड़ाई रोतक से देखने को मिलेगी कैमरे प्रसम फिर्दोस के साथ किरिशा पांचाल रोतक